पाकिस्तानी क्रिकेटर शोयब मलिक किसी ना किसी वजह से सुर्ख्यों में बने रहते हैं। जनवरी दो हजार चौबिस में शोयब ने अपनी तीसरी शादी की फोटो शेयर कर हर किसी को हैरान कर दिया था। शोयब ने सानिय मिर्जा से तलाक के बाद फेमस पाकिस्तानी एक्ट्रिस सना जावे संग तीसरा निकाह किया था। तीसरी शादी करने पर शोयब काफी ट्रोल भी हुए थे। वहीं अब एक बार फिर क्रिकेटर लाइम लाइट में आ गए हैं। दरसल शोयब पर तीसरी शादी के बाद भी एक एक्ट्रिस सक फ्लर्ट करने का आरूप लग रहा है। दरसल पाकिस्तानी एक्ट्रिस नवल सईद हाली में पाकिस्तान में रमजान के एक शोयब में स्पेशल गेस्ट बन कर पहुची थी। इस दोरान होस ने उनसे पूछा कि क्या उन्हें अभी नेताउख से फ्लर्टिंग मेसेज मिलते हैं। इस सवाल के जवाब में एक्ट्रिस ने कहा कि उन्हें जादातर मेसेज क्रिकेटरों के आते हैं। ये सुनकर लोग हैरान रहे गए। नवल सईद ने कहा कि उन्हें क्रिकेटर से मेसेज मिल रहे हैं और ये सही नहीं लगता। उन्होंने कहा कि वो इंटरनेशनल प्लैट्फॉर्म पर देश को रिप्रेजेंट करते हैं और उन्हें उचित तरीके से विवहार करना चाहिए। इसके बाद होस्ट ने उनसे पूछा कि क्या नसीम शाह वो खिलाडी है जो उन्हें इंस्टाग्राम पर मेसेज भेशते हैं ये सुनकर एक्ट्रेस हसने लगी और बोली कि वो क्रिकेटर सिंगल नहीं है। वही जब होस्ट ने उनसे डाइरेक्ट पूछा कि क्या ये शोयब मलिक है तो इस पर नवल ने कुछ नहीं कहा लेकिन शोयब के नाम पर थोड़ा सा वो मुस्कुराई ज़रूर। वाले किरकेटरों के इन मैसेजिस के स्क्रीन शॉट भी रखती है। लेकिन अब शोयब मलिक पर तीसरी शादी के बाद भी फ्लर्टिंग करने का आरोप लग रहा है। पहले इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंड बॉक्स में ज़रू बताए। फिलाल अमारे इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। लाइक, जले बाद वीडियो में करने का आरोप लेगा जाम ही वीडियो में ज़रू है जड़ आपका करने का ज़रू है। उल्टिस प्लेश संवे करने खिले भीडियों एंड चैनल को लोगाइब कर लेगान से भीड़ें। झाल झाल झाल